दोस्तों, हमने पीछे एक वीडियो करा था जिसमें हमने टॉप स्मॉल केसेस अंडर 5000 डिस्कस करे थे, लेकिन उस वीडियो में हमारे पास ढेर सारी क्वेरीज आई, काफी सारी रिक्वेस्ट आई। काफी लोगों ने कहा कि हमें तो smallcase पता भी नहीं है आखिर होता क्या है, किस तरीके का ये इन्वेस्टमेंट ऑप्शन है, तो उस पर डिटेल्ड ट्यूटोरियल बनाने के लिए हमारे पास काफी सारी रिक्वेस्ट आई थी। तो इस वीडियो में हम वही करने वाले हैं। अब देखिए, अगर हम Stocks के अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आज की डेट में हमारे पास कौन से ऑप्शंस हैं? दो ही मेन ऑप्शंस हैं। एक तो हम Stocks के अंदर इन्वेस्ट डायरेक्टली कर सकते हैं, दूसरा हम म्यूचुअल फंड्स के थ्रू कर सकते हैं। smallcase एक तीसरा और बहुत ही अच्छा ऑप्शन आ जाता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि Stocks और म्यूचुअल फंड्स के फायदे और नुकसान क्या हैं, किस तरीके से smallcase यहाँ पे वैल्यू ऐड कर सकता है, उसके भी हम फायदे नुकसान की बात करेंगे। फिर हम समझेंगे कि smallcase आखिर होता क्या है, किस तरीके से smallcase डिजाइन करे जाते हैं। फिर एक सवाल लोगों के मन में हमेशा आता है कि अगर कोई प्रोडक्ट अच्छा है तो उसकी शायद प्राइसिंग भी बहुत अच्छी होगी, तो उसके बारे में भी हम बात करेंगे, उसके Charges देखेंगे। इनफैक्ट यहाँ पे एक नया अपडेट भी आया है, इनके प्रीमियम सब्सक्रिप्शन सर्विसेज भी स्टार्ट हुए हैं, वो क्या है उसकी भी हम बात करने वाले हैं। इसके बाद हम एक लाइव डेमो देखेंगे कि अगर हमें smallcase के अंदर इन्वेस्ट करना है किसी में, तो हम पहले तो स्मॉल केसेस को सेलेक्ट कैसे करें, अपनी स्ट्रेटजी कैसे बनाएं, फाइनली smallcase के अंदर Rebalancing कैसे होती है, इसकी भी हम बात करने वाले हैं। अब इतनी सारी डिटेल्स मुझे किसी ब्लॉग में, किसी वीडियो में नहीं दिखी, तो मुझे लगा एक smallcase पे डिटेल्ड ट्यूटोरियल तो बनता है। इस वीडियो में हम smallcase का ए टू जेड कवर करने वाले हैं, काफी इंटरेस्टिंग होगा, बने रहिए। दोस्तों, अगर आप stock market और म्यूचुअल फंड्स के बारे में थोड़ा ज्यादा डिटेल में सीखना चाहते हैं तो आप हमारी प्लेलिस्ट फॉलो कर सकते हैं। Master investor series, mutual fund series और भी हमारी बहुत सारी प्लेलिस्ट बनी हुई हैं, लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चलिए सबसे पहले तो हम डायरेक्ट स्टॉक Investing और म्यूचुअल फंड्स के फायदे और नुकसान की बात कर लेते हैं। अगर हम पहले डायरेक्ट स्टॉक Investing की बात करें तो वहां पे जब हम इन्वेस्ट करते हैं तो हमारे को एक एक्सपेक्टेशन होती है कि जितने निफ्टी या सेंसेक्स रिटर्न्स दे रहा है उससे तो हम ज्यादा ही कमाएं। यानी कि अगर हम एग्जांपल के तौर पे माने कि पिछले 10 साल में on an average annual returns Nifty के 14% के रहे हैं, तो हम कम से कम 15 से 20% तो यहाँ पे कमाएं। तो ऑब्वियसली अगर हमारी इतनी हाई रिटर्न्स की एक्सपेक्टेशन है तो उसके लिए हमें एक्स्ट्रा मेहनत भी करनी पड़ेगी। दैट मींस कि हमारी एक्सपर्टीज थोड़ी सी ज्यादा होनी चाहिए यहाँ पे। अब एक्सपर्टीज के साथ साथ हमारी एक्टिव इन्वॉल्वमेंट भी होनी चाहिए, यानी कि ये हो गई एक एक्टिव इन्वेस्टमेंट जहां पे हमें अपना टाइम भी लगाना पड़ेगा। तो अगर हम अपना एफर्ट और टाइम लगाते हैं तो ऑब्वियसली हमारे को यहाँ पे फायदा भी होता ही है कि हम बेटर रिटर्न्स निकाल सकते हैं, पहला तो ये। दूसरा, हमारे को फीस नहीं देनी पड़ती, जैसे कि म्यूचुअल फंड के अंदर तो हमें कुछ फीस देनी पड़ती है, वो नहीं देनी पड़ती। और इसके साथ साथ कंट्रोल हमारे हाथ में रहता है कि हमारे को कब इन्वेस्ट करना है, कब नहीं करना है, कौन से Stocks में डालना है, कब बेचना है, वो पूरा का पूरा कंट्रोल हमारे पास रहता है। तो ये तो हो गई डायरेक्ट Stocks की बात। अब हम बात करते हैं म्यूचुअल फंड्स की। म्यूचुअल फंड्स के अंदर हम पहले अगर रिटर्न्स की बात करें तो वहां पे आप देखेंगे ऑन एन एवरेज वहां पे निफ्टी से कम ही रिटर्न्स आते हैं 90% म्यूचुअल फंड्स के। सो अगर हम अपने पुराने एग्जांपल में चलें, अगर मान लीजिए निफ्टी ने एवरेज रिटर्न्स, एनुअल रिटर्न्स दिए हैं 14% के पिछले 10 साल में, तो म्यूचुअल फंड्स में आप देखेंगे 12 से 13% से ज्यादा के आपको रिटर्न्स नहीं दिखेंगे। और ऐसा किसी लिए है? ऐसा मेनली दो कारणों से है। पहला तो ये कि म्यूचुअल फंड्स हमेशा आपको कुछ फीस चार्ज करते हैं जिसे हम कहते हैं एक्सपेंस रेशो।
सो एक से दो परसेंट की ये फीस होती है, सो वो आपके रिटर्न्स में से ही माइनस होएगी। दूसरा, म्यूचुअल फंड्स के अंदर एक इनहेरेंट ड्रॉबैक भी है कि वो ज्यादा कैश होल्ड नहीं कर सकते। अब सेबी की रिक्वायरमेंट्स ऐसी हैं कि उन्हें ज्यादातर पैसा मार्केट के अंदर ही इन्वेस्ट करके रखना पड़ता है, वो थोड़ा ही पैसा कैश में होल्ड कर सकते हैं और वो भी लिक्विडिटी के लिए। अगर कोई म्यूचुअल फंड से पैसा वापस निकालता है तो उसके लिए ही जनरली कैश होल्ड होता है। सो इन दोनों कारणों से म्यूचुअल फंड्स के जो रिटर्न्स हैं वो अगर हम डायरेक्ट स्टॉक्स में पैसा लगाते हैं उसके मुकाबले थोड़े से कम की हमारी एक्सपेक्टेशन होती है। लेकिन दूसरी तरफ इसका फायदा भी है, म्यूचुअल फंड्स के अंदर हमें कोई एक्सपर्टीज नहीं चाहिए, कोई हमारा फंड मैनेज कर रहा है और उसके लिए वो एक से दो परसेंट चार्ज कर रहा है, तो एक्सपर्टीज की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। दूसरा, ये एक्टिव इन्वॉल्वमेंट नहीं है यहाँ पे आपकी, यानी कि आपको अपना टाइम भी नहीं लगाना है। लेकिन इसके साथ साथ एक ड्रॉबैक भी हो जाता है कि हमारे हाथ में नहीं होता, यानी कि हमारा कंट्रोल नहीं है उन इन्वेस्टमेंट्स के ऊपर। म्यूचुअल फंड मैनेजर ही डिसाइड करेगा कि कब स्टॉक्स बेचने हैं, कौन से खरीदने हैं, कितने बेचने हैं, आपका कोई कंट्रोल नहीं है। आपने उसको पैसा दे दिया and he will manage your money. और दूसरा ड्रॉबैक हमने ऑलरेडी बात कर ली है कि यहाँ पे फीस आपकी ज्यादा लग जाती है, एक से दो परसेंट का आपका एक्सपेंस रेशो हो जाता है। तो ये हो गई बात डायरेक्ट स्टॉक्स और म्यूचुअल फंड्स की। इन दोनों के बीच में कहीं आ जाता है smallcase. सो अगर हम इसको समझना चाहें तो हम इसे म्यूचुअल फंड से कंपेयर करके ही चलते हैं। मान लीजिए आपने पैसा दे दिया एक फंड मैनेजर को, अब वो क्या करेगा आपके पैसे का, मान लीजिए उसने 20 स्टॉक्स के अंदर पैसा लगाया आपका, तो इवेंचुअली वो कर क्या रहा है, वो एक पोर्टफोलियो के अंदर आपका पैसा लगा रहा है, वो एक पोर्टफोलियो बना रहा है, उसके अंदर पैसा लग रहा है, उस चीज के वो आपको एक से दो परसेंट चार्ज कर रहा है। अब फर्ज कीजिए उसी तरीके का एक एक्सपर्ट आपके पास आता है और कहता है कि मैं आपको सीधा पोर्टफोलियो बता रहा हूं, आप स्टॉक्स खुद खरीद लीजिए और उस चीज के मैं आपसे बहुत ही कम पैसे चार्ज करूंगा। अब म्यूचुअल फंड के होते हैं कॉस्ट काफी ज्यादा, लेकिन दूसरी तरफ एक एक्सपर्ट आता है, वो कहता है कि मेरी भी क्वालिफिकेशन वैसी ही है, सेबी रजिस्टर्ड वो एक इन्वेस्टमेंट एडवाइजर है और मैं आपके लिए एक काफी अच्छा पोर्टफोलियो डिजाइन करूंगा और अगर आप चाहें तो उसके रिटर्न्स कंपेयर कीजिए निफ्टी से। हमें कॉन्फिडेंस है कि हमारी स्ट्रेटेजी से हम निफ्टी को हर साल बीट करेंगे। अगर निफ्टी आपको 14% दे रही है तो हमारे पोर्टफोलियो में आपको 17, 18, 20% तक के रिटर्न्स दिखेंगे। सो अगर हम अपने पुराने वाले कंपैरिजन के पैरामीटर्स में जाएं तो smallcase में हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, यहां पे हम 15 से 20% के रिटर्न्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि हम डायरेक्ट स्टॉक्स के अंदर एक्सपेक्ट कर रहे हैं। दूसरा, यहां पे भी आपको कोई खास एक्सपर्टीज की जरूरत नहीं है, यहां पे भी आपको एक एक्सपर्ट है जिसके आप पोर्टफोलियो को कॉपी कर सकते हैं। तीसरा, यहां पे इन्वॉल्वमेंट आपका म्यूचुअल फंड से तो थोड़ा सा ज्यादा होगा, लेकिन डायरेक्ट स्टॉक्स के मुकाबले बहुत ही कम होगा, आपको ज्यादा रिसर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सो इस तरीके से हमारे पास काफी कंट्रोल आ जाता है, जैसा म्यूचुअल फंड के अंदर नहीं है, क्योंकि जितने भी स्टॉक्स हैं वो सीधा सीधा आपके डीमैट अकाउंट के अंदर आ रहे हैं, उनको आप जब चाहे खरीद सकते हैं, जब चाहे बेच सकते हैं। जिस तरीके से एक्सपर्ट आपको एडवाइस कर रहा है उस तरीके से आप रीबैलेंस भी कर सकते हैं। इसकी भी अभी हम जल्दी ही बात करते हैं। और फाइनल पैरामीटर की बात करें तो जैसा हमने पहले बात करी, यहाँ पे फीस हमारी काफी कम होती है। सो अगर मैं इसको समराइज करना चाहूं तो smallcase एक मॉडल पोर्टफोलियो है, एक एक्सपर्ट ने जिसको बनाया है, जिसको आप सीधा-सीधा अपने डीमैट अकाउंट के अंदर कॉपी कर सकते हैं, उसकी स्ट्रेटेजी को सीधा-सीधा कॉपी कर सकते हैं और उसके लिए आपको बहुत ही नॉमिनल से Charges लगते हैं। सो, अब सवाल उठता है कि आखिर ये स्मॉल केसेस किस तरीके से डिजाइन करे जाते हैं, किस तरीके के आखिर हमारे पास ऑप्शंस होते हैं। देखिए, जिस तरीके से म्यूचुअल फंड डिजाइन करे जाते हैं उसी तरीके से स्मॉल केसेस डिजाइन करे जा सकते हैं। सो, अगर हम समराइज यहां पे करना चाहें कि smallcase डिजाइन कैसे होते हैं, सो स्मॉल केसेस डिजाइन होते हैं आइडियाज पे, थीम्स पे या फिर स्ट्रेटजीज पे। सो, कोई भी जो एक्सपर्ट उसको डिजाइन कर रहा है वो किस तरीके की स्ट्रेटजी लगा रहा है वो आपको अपफ्रंट बताता है कि इस स्ट्रेटजी पे हमने डिजाइन करा है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं Charges की, आखिर smallcase हमें चार्ज कितना करता है। देखिए, अभी तक तो ये बहुत ही सिंपल चार्ज कर रहे थे पर ट्रांजैक्शन। जब भी आप कोई smallcase खरीदते हैं तो आपके खाली हंड्रेड रुपीज लगते थे, लेकिन अब smallcase ने एक प्रीमियम सब्सक्रिप्शन भी स्टार्ट किया है। जो इनके प्रीमियम स्मॉल केसेस हैं वो आप एक वन टाइम फीस दे रहे हैं, उनके अंदर जितने भी स्टॉक्स हैं वो सारे देख सकते हैं। सो यहाँ पे विंडमिल कैपिटल smallcase की ही एक सिस्टर कंपनी है जिसने मोर देन 42 स्मॉल केसेस बनाए हैं। तो जब आप ये प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको ये सारे के सारे स्मॉल केसेस इनके दिखने शुरू हो जाते हैं, यानी कि इनके अंदर कितने स्टॉक्स हैं, उनकी क्या-क्या वेटेज है, कौन-कौन से वो स्टॉक्स हैं, वो सभी कोई आप देख सकते हैं। तो डायरेक्टली आप खरीदना चाहें वो स्टॉक्स अपने डीमैट अकाउंट के अंदर भी खरीद सकते हैं। अदरवाइज आप इनके स्मॉल केसेस को जैसे ही आप इन्वेस्ट बटन पे क्लिक करेंगे तो भी आपके डीमैट अकाउंट के अंदर आ जाएंगे। सो ये जितने भी फ्री स्मॉल केसेस हैं, प्रीमियम स्मॉल केसेस हैं, इनका हम एक बार डेमो भी देख लेते हैं किस तरीके से आप सेलेक्ट कर सकते हैं ये स्मॉल केसेस को। सो ये स्मॉल केसेस एक्सप्लोर करने का लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप एक बार उस पर क्लिक करते हैं तो आपको इस तरीके का कुछ पेज दिखेगा। हम सबसे पहले यहाँ पे लॉग इन कर लेंगे। तो आपका ये जो भी ब्रोकर है, इन सारे ब्रोकर्स के साथ इनका टाई अप है, आपका जिस भी ब्रोकर के साथ अकाउंट है आप उसके थ्रू लॉगिन कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे zerodha के थ्रू लॉगिन करना चाहूँ तो मैं यहाँ पे अपना यूजर नेम डालूंगा, पासवर्ड डालूंगा और उसके बाद अपना पिन डाल दूंगा। लॉगिन होने के बाद हमारे को कुछ इस तरीके का पेज देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए आपको अलग-अलग तरीके के कलेक्शंस दिख रहे हैं। आप यहाँ पे नीचे आके देख सकते हैं किस तरीके के कलेक्शंस हैं। न्यू इन्वेस्टर्स के लिए कुछ स्मॉल केसेस हैं, ईटीएफ स्मॉल केसेस हैं। ईटीएफ का मतलब है एक्सचेंज ट्रेडेड फंड, तो ये काफी लो कॉस्ट फंड्स होते हैं। जैसे म्यूचुअल फंड्स के अंदर आपका एक्सपेंस रेशो हाई होता है, यहाँ पे एक्सपेंस रेशो काफी कम होता है और आप डिफरेंट डिफरेंट इंस्ट्रूमेंट्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप डेट के अंदर कुछ पैसा डाल सकते हैं, कुछ पैसा इक्विटी के अंदर डाल सकते हैं, कुछ गोल्ड के अंदर डाल सकते हैं। तो ईटीएफ का भी smallcase आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे जैसे छह स्मॉल केसेस दिखा रहा है। लॉन्ग टर्म Investing के लिए कुछ स्मॉल केसेस हैं, सेक्टर ट्रैकर्स हैं, जैसे कि सेक्टर स्पेसिफिक अगर आप कोई smallcase में इन्वेस्ट करना चाहें, किसी बिजनेस हाउस के smallcase में आप इन्वेस्ट करना चाहें, जैसे कि टाटा हाउस का कोई smallcase हो सकता है। तो इस तरीके की आपके लिए थीम्स हैं। उसके बाद आप यहाँ पे ऑल स्मॉल केसेस में जा सकते हैं। यहाँ पे आपको सारे ही smallcase मिल जाएंगे। यहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट अमाउंट से भी यहाँ पे फिल्टर लगा सकते हैं। अंडर 5000 आप सेलेक्ट करना चाहें, अंडर 25,000 सेलेक्ट करना चाहें, यानी कि मिनिमम इन्वेस्टमेंट हमें कितना करना है उसके हिसाब से भी आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। वोलेटिलिटी के हिसाब से भी आप यहाँ पे स्मॉल केसेस सेलेक्ट कर सकते हैं। कुछ स्मॉल केसेस हाईली वोलेटाइल हो सकते हैं, जैसे कि अगर उनमें बहुत ज्यादा स्टॉक्स ऐसे हैं जो काफी ऊपर नीचे जाते हैं तो वो काफी हाई वोलेटाइल smallcase हो जाएगा। दूसरी तरफ अगर कोई बैलेंस्ड smallcase है जिसके अंदर लेट से डेट का पोर्शन भी अच्छा खासा है, साथ में गोल्ड का पोर्शन भी है, तो उसकी जो वोलेटिलिटी होगी वो काफी कम होगी, यानी कि वो स्लो एंड स्टेडी धीरे-धीरे बढ़ता रहेगा, बट ऑब्वियसली उसके रिटर्न्स भी उस हिसाब से थोड़े से कम होंगे। तो इसके हिसाब से भी हम सेलेक्ट कर सकते हैं, लॉन्च डेट के हिसाब से भी सेलेक्ट कर सकते हैं।
लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पे investment strategy. मेरे हिसाब से आपको ये जरूर अच्छे से पता होना चाहिए। जैसे कि अगर आप एसेट एलोकेशन के हिसाब से, investment strategy के हिसाब से अगर स्मॉल केसेस सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे देखिए कुछ स्मॉल केसेस दिख रहे हैं, यानी कि जैसे ये इक्विटी एंड गोल्ड है तो यहाँ पे एसेट एलोकेशन आपका इक्विटी और गोल्ड के अंदर जाएगा। ऑल वेदर Investing है, यहाँ पे हर तरीके के Investing होगी आपकी। यहाँ पे कुछ पैसा गोल्ड के अंदर जाएगा, कुछ पैसा आपका डेट के अंदर जाएगा, कुछ इक्विटी के अंदर जाएगा। फिर जैसे टॉप हंड्रेड स्टॉक्स हैं, यहाँ पे आपका कुछ पैसा निफ्टी फिफ्टी के अंदर जाता है, बाकी का कुछ पैसा आपका निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी के अंदर जाता है। तो इस तरीके से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर आप डिविडेंड पेइंग स्मॉल केसेस के अंदर कर सकते हैं। तो ये जो स्मॉल केसेस आप देख रहे हैं इनके अंदर काफी हाई डिविडेंड वाले स्टॉक्स सेलेक्ट करे जाते हैं। ईएसजी एक थीम हो सकता है। ईएसजी जैसे कि एनवायरनमेंट, सस्टेनेबिलिटी और गवर्नेंस के अंदर जिस तरीके की कंपनीज फोकस करती हैं, यानी कि जो कंपनीज अपना कार्बन फुटप्रिंट कम करने की कोशिश करती हैं, इस तरीके की कंपनीज के लिए जो स्मॉल केसेस हैं वो आप देख सकते हैं यहाँ पे। फिर फंडामेंटल का एक हो सकता है, इनको हम अगर हटा देते हैं, फंडामेंटली यानी कि लॉन्ग टर्म के लिए कौन-कौन से स्मॉल केसेस हैं वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। ग्रोथ के लिए जो हाई ग्रोथ के लिए स्मॉल केसेस हैं वो देख सकते हैं, हाई क्वालिटी स्टॉक्स देख सकते हैं। क्वांटामेंटल यानी कि क्वांटिटेटिव प्लस फंडामेंटल का मिक्सचर करके कुछ स्मॉल केसेस बनाए गए हैं, क्वांटिटेटिव के लिए अलग से हैं। सेक्टर ट्रैकर है, आईटी में डालना चाहते हैं, ऑटो में डालना चाहते हैं, बैंकिंग में डालना चाहते हैं। टेक्निकल यानी कि ट्रेडिंग के हिसाब से कुछ स्मॉल केसेस हैं जहां पे शॉर्ट टर्म के लिए कुछ स्टॉक्स को सेलेक्ट किया जाता है। फिर थीमेटिक इन्वेस्टमेंट हो सकती है अगर हम यहाँ पे फंडामेंटल को हटा देते हैं, जैसे कि बैंकिंग प्राइवेटली, ट्रांसपोर्टिंग इंडिया, यानी कि जो इंडिया में ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर पे जो फोकस करते हुए स्टॉक्स हैं उस तरीके का कोई हो सकता है। अफोर्डेबल हाउसिंग एक थीम हो सकता है। फिर वैल्यू Investing के लिए हमारे पास कुछ स्मॉल केसेस हो सकते हैं। तो इस तरीके से हम investment strategy के हिसाब से अपना smallcase सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए अब हम एक बार क्विकली देख भी लेते हैं किस तरीके की हमें डिटेल्स मिल जाती हैं। मान लीजिए मैं ग्रोथ के अंदर इन्वेस्ट करना चाहता हूं, ग्रोथ के स्मॉल केसेस को देखना चाहता हूं, तो यहाँ पे देखिए हमें मिल रहा है ग्रोथ एंड इनकम का एक smallcase. मान लेते हैं मैं इसके अंदर अगर इन्वेस्ट करना चाहता हूं तो मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा। तो यहाँ पे देखिए ओवरव्यू में हमें क्या दिख रहा है कि ये किस तरीके से, एक तो पहले मेथोडोलॉजी बता रहे हैं किस तरीके से ये smallcase बनाया गया है, यानी कि यहाँ पे कुछ ग्रोथ के स्टॉक्स को डाला गया है और कुछ कंपनीज ऐसी डाली गई हैं जो डिविडेंड काफी अच्छा पे करती हैं। और ये जो आप यहाँ पे परफॉर्मेंस देख रहे हैं, क्योंकि इसके अंदर स्मॉल कैप स्टॉक्स ज्यादा हैं तो ये इक्विटी स्मॉल कैप से ही कंपेयर कर रहा है यहाँ पे। अब यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, इक्विटी एफडी और इन्फ्लेशन से भी इसको कंपेयर कर सकते हैं। तो देखिए इस smallcase ने जो एवरेज रिटर्न्स दिए हैं एनुअली वो 38.79% के दिए हैं, ये काफी अच्छे रिटर्न्स हैं। उसके मुकाबले इक्विटी के जो एवरेज रिटर्न्स रहे हैं वो खाली 14% रहे हैं, फिक्स्ड डिपॉजिट ने 6.6% दिए हैं और इन्फ्लेशन हमारा रहा है 4.19%। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे रिटर्न्स काफी अच्छे रहे हैं। तो अगर हम इसके अंदर इन्वेस्ट करना चाहें तो हम सीधा इन्वेस्ट नाउ पे बटन पे क्लिक कर सकते हैं और हम यहाँ से इन्वेस्ट कर सकते हैं। और ये smallcase आखिर क्रिएट किसने किया है वो भी हम यहाँ पे देख सकते हैं, क्रिएटेड बाय विंडमिल कैपिटल, जो smallcase की सब्सिडियरी है। अब यहाँ पे अगर हम इसके स्टॉक्स एंड वेट्स पे जाएं तो आप देख सकते हैं ये सारे के सारे यहाँ पे स्टॉक्स हैं और वहाँ पे कितना कितना परसेंटेज में पैसा हमारा लगेगा अगर हम यहाँ पे इन्वेस्ट नाउ पे क्लिक करते हैं तो।
तो आप यहाँ पे इसका फाइव ईयर का सीएजीआर देख सकते हैं। फाइव ईयर के जो एनुअल रिटर्न्स आए हैं वो करीब 24 परसेंट के आए हैं। तो ये तो हमने एक ऐसा एग्जांपल देखा जहां पे हमें ये स्टॉक्स एंड वेट्स काफी आसानी से दिख रहे हैं। विंडमिल कैपिटल के जो हमने पहले बात करी कि 42 से भी ज्यादा यहाँ पे ये smallcase हैं इनके। चलिए अब हम एक और एग्जांपल देख लेते हैं और वहां पे देखते हैं कि हमें स्टॉक्स विजिबल हैं कि नहीं। हम वापस से चलते हैं अपने डिस्कवर स्मॉल केसेस में, ऑल स्मॉल केसेस में हम यहाँ पे आ जाते हैं और लेट से मैं यहाँ पे आ जाता हूँ। लेट से मेरे को यहाँ पे स्पेशलिटी केमिकल्स में इन्वेस्ट करना है। फार्मा का मैं एक सोच रहा हूँ कि काफ़ी अच्छा थीम हो सकता है। ये भी विंडमिल कैपिटल का ही smallcase है। इसके ऊपर चलते हैं, हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे अगर मैं इसके स्टॉक्स एंड वेट्स देखना चाहता हूँ तो सबसे पहले तो ये मुझे कह रहा है स्टार्ट सब्सक्रिप्शन, यानी कि इसके स्टॉक्स एंड वेट्स मेरे को विजिबल नहीं है। इसका मतलब ये एक फ्री वाला smallcase नहीं है, यहाँ पे हमें सब्सक्रिप्शन लगेगा। सो यहाँ पे हमारे को प्लान्स किस तरीके के मिलेंगे हम यहाँ पे देख सकते हैं, see all plans and benefits. तो यहाँ पे देखिए विंडमिल कैपिटल के जितने भी हमारे पास स्मॉल केसेस हैं उनके लिए हमारे को एक ही बार पैसे देने हैं और वो कितने देने हैं, एक साल के हमारे को छह हज़ार रुपये देने हैं। उसके बाद इनके जितने भी पोर्टफोलियोज हैं, जितने भी स्मॉल केसेस हैं, वो सारे विजिबल हो जाएंगे। और ऐसा इन्होंने क्यों किया है, ऑब्वियस सा रीजन समझ में आता है कि काफ़ी लोग सीधा सीधा स्टॉक्स और उनकी वेट्स देख लेते हैं और सीधा सीधा अपने डीमैट अकाउंट के अंदर उनको कॉपी कर सकते हैं। तो इसी के लिए इन्होंने जितने भी इनके प्रीमियम स्मॉल केसेस हैं उनको एक प्रीमियम सब्सक्रिप्शन के अंदर बंडल कर दिया है। हालांकि उसके बाद भी मुझे लगता नहीं है कि ये बहुत ज़्यादा कॉस्ट है। एक साल के अगर हम छह हज़ार रुपये दे रहे हैं, लगभग पाँच सौ रुपये महीना है। इसके साथ आपको बहुत सारे स्मॉल केसेस मिल जाते हैं, आप जिस भी थीम के अंदर पैसा लगाना चाहें लगा सकते हैं। सो एक तो बात हो गई कि हमें ये सारे स्मॉल केसेस पता चल जाएंगे कि हमें आखिर कहां कहां पे इन्वेस्ट करना है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है रीबैलेंस अपडेट्स। इसके बारे में मैं अब आपसे बात करना चाहूंगा। Rebalancing बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्यों? क्योंकि हमारे को जब smallcase खरीदने हैं तब हमने खरीद तो लिए, लेकिन कब कब वो बेचने हैं उसका ट्रिगर भी तो हमें पता होना चाहिए। सो Rebalancing का मतलब यही होता है, यानी कि आपको जो भी आप smallcase के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं उसमें आपको क्वार्टरली अपडेट्स आ सकती हैं। जैसे कि जो बहुत लॉन्ग टर्म वाले होते हैं उसके अंदर आपको जनरली क्वार्टरली अपडेट्स आती हैं, यानी कि आपको तीन महीने बाद Rebalancing की अपडेट आएगी आपकी ऐप के ऊपर, smallcase की ऐप के ऊपर। सो उस टाइम पे आपको Rebalancing जरूर करना है। आप Rebalancing पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो जितने भी स्टॉक्स बेचने होंगे वो स्टॉक्स बिक जाएंगे और जितने स्टॉक्स एक्स्ट्रा खरीदने होंगे या वेटेजेस किसी की बढ़ानी होंगी तो वो आपकी बढ़ जाएगी एक ही क्लिक के अंदर। सो Rebalancing इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि जो भी इन्वेस्टमेंट एक्सपर्ट है, इन्वेस्टमेंट एडवाइजर है, वो कॉन्टिन्यूअसली मार्केट को ट्रैक कर रहा है। वो आपको बेसिकली Rebalancing से बता रहा है कि अब आपको कुछ स्टॉक्स बेच देने चाहिए और कुछ स्टॉक्स नए खरीद लेने चाहिए और उनकी वेटेजेस आपकी चेंज हो सकती हैं। तो ये हमारा एक क्लिक से ही हो जाता है। और जब भी हम रिटर्न्स देखते हैं smallcase के अंदर, जो भी हमारे को ये एनुअलाइज रिटर्न्स दिखते हैं, ये Rebalancing को फैक्टर करके लिए जाते हैं। इसीलिए जब भी आप कोई smallcase खरीदेंगे तो उसके अंदर Rebalancing जरूर करना है जब भी हमें कोई अपडेट आता है। और जितने भी ये शॉर्ट टर्म वाले स्मॉल केसेस होते हैं इनके अंदर तो वीकली अपडेट्स भी आ सकते हैं, आपको वीकली आ सकते हैं, मंथली भी आ सकते हैं। सो ये था हमारा smallcase का डिटेल्ड ट्यूटोरियल। मैंने कोशिश करी है मैं सारी डिटेल्स आपके लिए यहाँ पे कवर कर सकूं। smallcase मैं समझता हूं कि एक काफी अच्छा प्रोडक्ट है क्योंकि यहाँ पे हमारे को रिटर्न्स जो डायरेक्ट स्टॉक्स में मिलते हैं उतने मिल सकते हैं, साथ में एक एक्सपर्ट की एडवाइस मिल जाती है, टाइम हमारा कोई ज्यादा खर्च नहीं होता है और काफी कम पैसों में हमारे को ये एडवाइस मिल जाती है। तो मैं चाहूंगा कि आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स को भी इस प्रोडक्ट के बारे में बताइए, इस वीडियो को ही आप शेयर कर सकते हैं। और अगर आपने smallcase को ऑलरेडी ट्राई किया है, आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा है, मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में बताइए। इनफैक्ट काफी सारे सब्सक्राइबर्स की इससे काफी ज्यादा हेल्प होती है। अगर आपके और भी कोई सुझाव हैं इस वीडियो से रिलेटेड या चैनल से रिलेटेड तो भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे से सब्सक्राइब करके अपने फोन में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे आपको लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं अगले एक ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक सीखते रहिए, कमाते रहिए और हमेशा की तरह खुश रहिए।